हेलो फ्रेंड्स, अभी तक हम लोगों ने MS access में तीन ऑब्जेक्ट पढ़ लिए हैं, जो कि टेबल है, फॉर्म है और क्वेरीज है। आज हमें देखना है रिपोर्ट्स के बारे में। तो रिपोर्ट्स का मतलब क्या होता है कि जब हमारा जो डेटा है वो डेटा अभी टेबुलर फॉर्म में है और हमारे सिस्टम पे है, बट हमें रिक्वायरमेंट क्या होती है कई बार कि जो डेटा है उसको हम प्रिंट आउट निकाल लें, ठीक है। अब प्रिंट आउट निकालने के लिए भी हम थोड़ा बहुत चाहते हैं कि डेटा हमारे हिसाब से प्रिंट निकले, तो उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, रिपोर्ट्स का, ठीक। तो रिपोर्ट्स में क्या होता है वो देख लेते हैं। रिपोर्ट्स को बनाने के लिए भी दो तरीके हैं हमारे पास, डिज़ाइन व्यू और यूजिंग विजार्ड। एक और एग्जांपल आगे बढ़ने के पहले कि जैसे मान लीजिए मेरे पास स्टूडेंट का रिकॉर्ड्स है, ठीक। अब स्टूडेंट के रिकॉर्ड में हमारे पास नेम है, उसका कोर्स है, उसका सिटी है, उसका फ़ोन नंबर है, बट मुझे जो रिपोर्ट चाहिए फ़िलहाल वो मुझे उसमें क्या चाहिए कि सिर्फ नाम आए स्टूडेंट का और उसका फ़ोन नंबर आए, और वही मुझे पेपर पे चाहिए। तो इसके लिए हम रिपोर्ट बनाएंगे। तो रिपोर्ट बनाने के लिए हम create report in design view पे जाके डबल क्लिक करेंगे। ये दो तरीके से बनता है, एक डिज़ाइन व्यू में और एक यूजिंग विजार्ड, जैसा हमने अभी बाकी सारे ऑब्जेक्ट के साथ में भी देखा। तो डिज़ाइन व्यू पे डबल क्लिक किया हमने। अब आप देखोगे कि इसमें जो आ, आपको पेज मिला है वो वैसा ही है जैसे हमारे पास फॉर्म में था, बट यहाँ पे दो चीज़ें बढ़ गई। एक तो आपके पास पेज हेडर और एक पेज फुटर, ठीक है। पेज हेडर का मतलब क्या है और फुटर का मतलब क्या है, वो वैसा ही है जैसे एम एस वर्ड में था कि आप चाहते हो कि रिपोर्ट में ऊपर का जो पोर्शन रहे वहाँ पे आपकी कंपनी का नाम, डेट, ये सारी चीज़ें आएँ, और फुटर में आप चाहो तो ये लिख सकते हो कि ये रिपोर्ट किसने बनाई। तो हेडर और फुटर का यूज़ हम इसलिए कर सकते हैं। दूसरा जो डिटेल पेज है, डिटेल पेज में हम क्या कर सकते हैं, डिटेल पेज में हम आ, वो पोर्शन दिखाएंगे बेसिकली जो रिकॉर्ड से आएगा, हमारे पास टेबल से आएगा। तो जैसे हमने फॉर्म में देखा था, क्या देखा था कि फॉर्म में कि अगर हमें कोई फॉर्म बनाना है तो किस टेबल के लिए फॉर्म बनाना है वो सेलेक्ट करना पड़ता था, वैसे यहाँ पे भी करना है। तो यहाँ पे जो खाली जगह है वहाँ राइट क्लिक किया मैंने, प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक किया और यहाँ से मैं चेक कर लूँगा कि यहाँ पे रिपोर्ट ऑन हो, यहाँ पे ऑल पे क्लिक हो, और रिकॉर्ड सोर्स हम यहाँ से लेंगे क्या, टेबल, जो भी हमारी टेबल है। हम जैसे ही ऐसा करते हैं, स्टूडेंट टेबल को सेलेक्ट किया और आप देखोगे कि जो फील्ड व्यू एक डायलॉग बॉक्स होता है छोटा सा, जो मैंने आपको बताया था, अगर नहीं दिखता है तो आप व्यू में जाके फील्ड लिस्ट पे, सॉरी फील्ड लिस्ट है, फील्ड लिस्ट पे देख सकते हो। इसको हमने बंद कर दिया। अब रिपोर्ट में हमें क्या क्या इंक्लूड करना है वो हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे।
अब जो रिपोर्ट होती है वो कई फॉर्मेट में बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बेसिक सिंपल फॉर्मेट, मतलब जो बहुत आसानी से बनेगा वो देख लेते हैं पहले, ठीक है। सबसे पहले तो मैं चाहता हूँ कि जो हेडर है वहाँ पे हम अपने इंस्टीट्यूट का नाम लिख दें, है ना, जैसे हम हर रिपोर्ट में लिखते हैं। तो ये टूल बॉक्स है जो, इस टूल बॉक्स में मैं लेबल पे सेलेक्ट करूँगा और सेलेक्ट करने के बाद उसको यहाँ पे ड्रॉ करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं टाइप किया, ठीक है। टाइप करने के बाद मैं चाहता हूँ इसका फ़ॉन्ट चेंज करना है। तो देखिए फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए पहले आपको जब टाइपिंग मोड में थे, टाइपिंग मोड से बाहर आना पड़ेगा और उसको फिर सेलेक्ट करेंगे और फिर जो भी फ़ॉन्ट आपको देना है वो फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं फ़ॉन्ट यहाँ दे लेता हूँ जो हमारे साइबर डेयरी का फ़ॉन्ट है। उसके बाद साइज़ क्या देनी है, तो मैंने यहाँ पे साइज़ दे दी, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग एडिट कर सकते हैं। साइज़ थोड़ी ज़्यादा हो गई है तो साइज़ को हम थोड़ा छोटा करेंगे। सेंटर अलाइन करना है, कलर वगैरह चेंज करना है, तो वो हम सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। इतना समझ में आ गया। इसको मैंने सेव किया। हर पॉइंट पे हमें सेव कर लेना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने नाम दे दिया सपोज स्टूडेंट रिपोर्ट। अब जैसे हमने हेडर में अपना लेबल डाल दिया है कंपनी का, अब हम चाहते हैं कि यहाँ रिपोर्ट में जो कि डिटेल पोर्शन में हम बनाएंगे, तो उस पोर्शन में नेम को मैंने ड्रैग करके ड्रॉप किया और साथ में फ़ोन नंबर, क्योंकि हमने आपको बताया था हमें सिर्फ दो फील्ड चाहिए, ठीक है। अब ये जो दोनों फील्ड हैं इनको हम थोड़ा अरेंज कर लें। ये जो पोर्शन है इसको हम थोड़ा छोटा कर देते हैं कि हमें इतना ही पोर्शन चाहिए, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे हम सॉरी यहाँ जो नेम लिखा है एस नेम, इस जगह पे हम कर देते हैं यहाँ पे सिर्फ नेम, और जहाँ फ़ोन लिखा है वहाँ हम कर देते हैं इसको फ़ोन, ठीक है। इतना होने के बाद हम इसको सेव करेंगे, यहाँ से इसको बंद करेंगे और जो फॉर्म जो हमारी रिपोर्ट बन चुकी है इस रिपोर्ट पे जब डबल क्लिक करेंगे तो आप देखोगे कि सारे जो स्टूडेंट्स हमारे पास थे उनका एक पेज में नाम आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिक रिपोर्ट हम बना सकते हैं। तो जैसे अभी हमने देखा कि बेसिक रिपोर्ट कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो वो जो रिपोर्ट हमने अभी बनाई थी उसको हम लोग बोलते हैं कॉलम रिपोर्ट। कॉलम रिपोर्ट इसलिए क्योंकि वहाँ पे हर फील्ड के आगे वैल्यू आ रही थी, तो जितने रिकॉर्ड होंगे उतनी बार फील्ड के नाम भी डिस्प्ले होते थे वहाँ पे, ठीक। तो अभी हम देख रहे हैं कि जो दूसरी रिपोर्ट का टाइप है उसको हम लोग बोलते हैं कौन सी रिपोर्ट, उसको हम लोग बोलते हैं टेबुलर रिपोर्ट, मतलब टेबल के फॉर्मेट में रिपोर्ट बनाना। तो वो कैसे बनाएंगे वो देखते हैं हम लोग अभी।
तो सबसे पहले create report in design view पर डबल क्लिक किया हमने। यहाँ पे किस टेबल के लिए हमें रिपोर्ट बनानी है, तो जैसे मैंने बताया था आपको कि खाली जगह पर राइट क्लिक करना होता है, वैसे आप कहीं भी राइट क्लिक कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ राइट क्लिक करता हूँ, प्रॉपर्टीज़ पे गए, यहाँ से आपको ड्रॉप डाउन से रिपोर्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट स्टेप है यहाँ पे। फिर यहाँ रिकॉर्ड सोर्स में आप जो भी टेबल का नाम है, जैसे हमारा टेबल का नाम हमने यहाँ पे स्टूडेंट दिया हुआ है, वो सेलेक्ट किया हमने, इसको बंद कर दिया। जो फील्ड लिस्ट विंडो है उसमें से हम वो सारी फील्ड चूज़ कर लेंगे जो हमको रिपोर्ट में डालनी है। तो जैसे मुझे नेम, कोर्स और सिटी चाहिए, ये मैंने यहाँ से ड्रैग किया, ड्रॉप किया। अब जो टेबुलर रिपोर्ट होती है उसमें जो लेबल है, जैसे मैंने बताया था आपको कि जो ये टेक्स्ट है और ये लेबल है, तो लेबल को हम यहाँ से कट कर देंगे और जो हेडर वाला पोर्शन है उसमें जाके हम इसको क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। ठीक है, तो ये मैं सारे जो लेबल्स हैं उनके साथ ये मैं करूँगा। ठीक है, हम इनको भी अरेंज कर देते हैं। अब नेम के नीचे नेम आ जाएगा, कोर्स के नीचे कोर्स आ जाएगा और सिटी के नीचे सिटी आ जाएगी। ठीक, अब चाहे तो हम इनके जो फील्ड के नाम हैं उनको भी सही कर सकते हैं। तो जैसे मैंने लिख दिया नेम, यहाँ मैंने लिख दिया कोर्स और यहाँ पे सिटी। ठीक है, अब जो नेम है, कोर्स है और सिटी है, इनको मैं इकट्ठा सेलेक्ट करना है तो देखेंगे ऐसे ड्रैग करके माउस को आप ऐसे करोगे तो ये तीनों लेबल सेलेक्ट हो गए। यहाँ इसको मैंने बोल्ड कर दिया थोड़ा सा, और हम चाहें तो साइज़ वगैरह बढ़ाना है या कलर चेंज करना है वो भी आप कर सकते हो। ठीक है, अभी इसको हमने सेव किया और रिपोर्ट का नाम हमने दे दिया यहाँ पे स्टूडेंट टेबुलर रिपोर्ट। ओके पे क्लिक किया। अब आप देखोगे, इसको मैं बंद कर देता हूँ, डबल क्लिक किया इसको ओपन करने के बाद, तो आप देखोगे टेबुलर फॉर्म में आपकी रिपोर्ट जनरेट हो गई। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फील्ड का नाम एक बार आ रहा है। क्यों आ रहा है एक बार? क्योंकि हमने जो फील्ड है, मतलब जो नाम है फील्ड के, वो हमने कहाँ लिखे हैं, हेडर पार्ट में। और हेडर पार्ट में हम कुछ भी लिखते हैं वो सिर्फ एक बार ही आता है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब जैसे अगर मान लीजिए कि थोड़ा सा टेबुलर फॉर्म में हम दिखाना चाहते हैं तो कैसे उसको हम डिस्प्ले करेंगे वो हम देखते हैं एक बार।
यहाँ पे आ, जो हमने टेक्स्ट बॉक्स लिखा है, यहाँ हम चाहें तो रेक्टेंगल ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, कैसे ड्रॉ करेंगे? ऐसे हमने रेक्टेंगल ड्रॉ किया यहाँ पे। ठीक है, अब आप देखोगे कि जो रेक्टेंगल है वो वाइट कलर का है चूँकि, और इसलिए वो जो टेक्स्ट बॉक्स था वो पीछे चला गया है। तो बहुत सिंपल है, आप इसको सिलेक्ट करोगे, राइट क्लिक करोगे और यहाँ से सॉरी इसमें हम कलर चेंज कर देते हैं, जैसे हम इसको बना देते हैं ट्रांसपेरेंट। ठीक है, और यहाँ इसको ऐसे छोटा कर दिया हमने। ऐसा हमने दूसरा रेक्टेंगल ड्रॉ किया उसी के पास से। ठीक है, और ऐसे ही मैंने तीसरा रेक्टेंगल ड्रॉ किया। ठीक, इसमें भी हमने राइट क्लिक किया, ट्रांसपेरेंट कलर कर दिया और इसको भी हमने यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर दिया। ठीक है, सेव किया हमने और इसको हमने वापस से छोटा कर दिया। अभी देखें अगर हम, ठीक, तो इस तरीके से जो टेबुलर रिपोर्ट है वो हम बना सकते हैं। जो तीसरा टाइप होता है जस्टिफाइड, वो मैं आपको विजार्ड से बताऊंगा। तो विजार्ड से रिपोर्ट बनाना बहुत आसान है और हम इसमें कुछ स्टाइल भी चूज़ कर सकते हैं। तो रिपोर्ट बनाने के लिए विजार्ड से डबल क्लिक किया हमने विजार्ड पे। यहाँ पे जो टेबल के ऊपर हमें रिपोर्ट बनानी है वो सेलेक्ट किया और कौन-कौन सी फील्ड हमें रिपोर्ट में डालनी है, तो जैसे मैंने नेम, कोर्स, सिटी सब चाहिए हमें। ठीक है, आईडी नहीं चाहिए हमें, ये सपोज चलिए ठीक है आईडी भी हम ले लेते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक किया। ठीक है, अगर हमें ग्रुपिंग करनी है, ग्रुपिंग का मतलब होता है कि जैसे मैंने कहा कि अगर मुझे कोर्स के बेसिस पे ग्रुप करना है, ठीक है, तो देखिए मैं बता देता हूँ, मैंने कोर्स सेलेक्ट किया। ठीक है, तो पहले क्या होगा कि DCA वाले आ जाएंगे, PGDCA वाले अलग आएंगे, तो मैंने इस तरीके से ग्रुपिंग कर दी। फिर नेक्स्ट किया हमने, अगर हमें असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, ठीक है, तो जैसे मैं चाहता हूँ कि नेम के बेस पे असेंडिंग ऑर्डर में जम जाए, ठीक, जो भी चाहिए यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं हम लोग। नेक्स्ट किया, यहाँ पे जो लेआउट है वो चूज़ करेंगे हम लोग। ठीक है, तो मैं अभी यहाँ पे सिंपल जो पहला है स्टेप्ड वो ले लेता हूँ। आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हो कि कैसा वो डिस्प्ले होगा। और ओरिएंटेशन का मतलब होता है कि आपको पोर्ट्रेट चाहिए, लैंडस्केप फॉर्मेट में चाहिए। ठीक है, पोर्ट्रेट सेलेक्ट किया हमने, नेक्स्ट पे क्लिक किया। यहाँ पे स्टाइल क्या चाहिए, जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया सपोज कैजुअल स्टाइल ले लिया हमने। नेक्स्ट पे क्लिक किया, रिपोर्ट का नाम क्या रखना है, तो हमने यही रख लेते हैं, स्टूडेंट रिपोर्ट ले देता हूँ मैं।
ठीक है, और इसको मैं फिनिश कब करूँगा तो आप देखोगे कि DCA के अलग स्टूडेंट्स आ रहे हैं और PGDCA के अलग आ रहे हैं। ठीक, तो ये तो एक्चुअली हमने यहाँ पे ग्रुप कर दिया, तो इसलिए हमसे वो उसने जस्टिफिकेशन का नहीं पूछा, जो मैंने आपको बताया था कि जस्टिफाइड रिपोर्ट क्या होती है। हम इसको बंद कर देते हैं। मैं जस्टिफाइड बना के दिखाता हूँ। यहाँ डबल क्लिक किया हमने, टेबल सेलेक्ट की हमने, सारी फील्ड सेलेक्ट की। इस बार मुझे एसआईडी नहीं चाहिए। नेक्स्ट पे क्लिक किया, ग्रुपिंग नहीं करनी हमें, नेक्स्ट पे क्लिक किया, मुझे नेम के बेस पे जैसे ऑर्डर में चाहिए, नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब आप देखोगे जो लेआउट है वो कॉलम हमने बना चुके हैं, टेबुलर मैंने आपको बना के दिखाया था। अब जस्टिफाई देखते हैं। ठीक है, जस्टिफाई पे हमने क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया, बोल्ड स्टाइल चूज़ कर लेते हैं इस बार हम लोग, नेक्स्ट, यहाँ पे रिपोर्ट का नाम हम लोग यही रहने देते हैं और फिनिश। ठीक है, तो जस्टिफाइड मतलब क्या होता है कि वो पूरा पेज की जो विड्थ होती है विदाउट मार्जिन, मतलब ये जो मार्जिन छोड़ के जितना भी विड्थ होगा उस पूरे में आपके जो कंटेंट है उसको जस्टिफाई कर देगा। ठीक है, तो टोटल ये तीन प्रकार की रिपोर्ट है। कौन कौन सी? पहला मैंने आपको बताया कि हम लोग टेबुलर रिपोर्ट बना सकते हैं, दूसरा कॉलम रिपोर्ट बना सकते हैं और तीसरा जस्टिफाइड। और दो तरीके से रिपोर्ट बना सकते हैं, एक डिज़ाइन व्यू में और विजार्ड के थ्रू। ठीक है, तो आगे इसके हम लोग अगली क्लास में देखते हैं।